Welcome back to my YouTube channel. तो हर हर मंथ की तरह इस मंथ भी मैंने इस मंथ का सैलरी मतलब सैलरी आपके साथ मैं शेयर करता हूँ, तो इस मंथ का भी सैलरी शेयर कर रहा हूँ। तो मैं मेरा सैलरी शेयर करने का मकसद केवल आप लोगों को मोटिवेट करना है और कोई ख़ास नहीं, ठीक है। तो कुछ और नहीं समझिए। और प्लस क्या है कि अभी अभी ग्रुप डी का एग्ज़ाम चल रहा है, लगभग तो सब ग्रुप फेज़ का एग्ज़ाम कंप्लीट है, एक फेज़ बचा है वो भी कंप्लीट हो जाएगा, तो कंप्लीट है। तो सब कैंडिडेट के मन में आता होगा कि सैलरी कितना मिलता है ग्रुप डी का, तो उस बारे में मैं डिटेल में बताता हूँ कि क्या क्या था। मेरा तीन साल हो गया रेलवे में तो as a group D candidate staff की तरह से। तो मैं आपको ये भी बताऊंगा कि स्टार्टिंग पेमेंट कितना होता है जब आप ज्वाइनिंग करेंगे, सब डिटेल बताऊंगा, ठीक है। और कुछ पर्सनल इन्फॉर्मेशन मैंने शेयर हाइड किया तो वे आप लोगों को खास कोई प्रभाव देने वाला नहीं है, ठीक है। तो आप पहले देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो Chakradharpur division south eastern railway है, ठीक है ना। ये आप देख सकते हैं इस मंथ का सैलरी है मंथ ऑफ सितंबर 2022 का। आप देख रहे हैं मैंने अपना नाम को हाइड रखा, मेरा designation track member four department engineer है, ये सब हाइड, आधार नंबर है, डेट ऑफ बर्थ है, पे पे लेवल वन है, ठीक है ना। ये ग्रुप डी का लेवल वन की होती है। इंक्रीमेंट डेट देख सकते हैं एक सात सॉरी एक सात दो हज़ार तेईस को लगेगा। मोबाइल नंबर ये है। अब मैंने यहाँ डेट ऑफ ज्वाइनिंग आप देख सकते हैं, वेट डेट ऑफ ज्वाइनिंग आप देख सकते हैं थर्टी फर्स्ट अगस्त दो हज़ार उन्नीस को था। अब मैंने यहाँ बैंक डिटेल वगैरह हाइड रखा है, मुझे नहीं लगता इससे कोई फ़र्क पड़ेगा। और अब इसके बाद, ठीक है, इसके बाद जो लीव बैलेंस है, मैंने एक सितंबर तक मेरा लीव बैलेंस कितना बचा वो बताया। L A P L A P forty nine है। एल ए पी का फुल फॉर्म मतलब लीव एवरेज पे, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। ये छुट्टी के बारे में मैंने एक वीडियो बना चुका हूँ, अगर आप डाउट होता है तो कमेंट कीजिए, मैं फिर से बना दूँगा। वेट, और एक आता है आपका L H A P, L H A P leave half average pay, में इसको सिक लीव भी बोला जाता है, ठीक है। ये आपको मंथ में थर्टी मिलता है एल ए पी, और एल एच ए पी भी वही मिलता है, ठीक है। तो आपको ये घबराना नहीं है, मतलब ये दोनों सेम मिलता है और ये, ये हर ईयर ऐड होता है, ठीक है ना। आपको हर ईयर ये ऐड होता है ये लीव को, मतलब ये लीव ऐड होगा। अगर इस इस ईयर अगर आपने लीव नहीं लिया, नेक्स्ट ईयर ये ऐड हो जाता है। एक सी एल मिलता है जो इसमें नहीं दिखाया जाता, ये ख़त्म हो जाता है। कैजुअल लीव दस मिलता है साल में, ठीक है। ये बारे अब मैं सैलरी स्ट्रक्चर का बात ये बात कर रहा हूँ, फिर नेट पे वगैरह का बात करूँगा, ठीक है। देख सकते हैं मेरा बेसिक पे उन्नीस हज़ार सात सौ है, बेसिक पे है ना उन्नीस हज़ार सात सौ। आप लोग जब ज्वाइनिंग करोगे तो अट्ठारह हज़ार आपका बेसिक पे होगा, इंक्रीमेंट लगते जाएगा और ये बढ़ते जाएगा। डेयरनेस अलाउंस आप देखते हैं छः हज़ार छः सौ अंठानवे रुपये, thirty two thirty four percent of basic का है डियरनेस अलाउंस, मैंने महंगाई भत्ता। हाउस रेंट अठारह सौ है आपका, ट्रांसपोर्ट अलाउंस आपका बारह सौ छः है, नाइट ड्यूटी अलाउंस मतलब बारह सौ इकतीस रुपये है मैंने।
ये अब यहाँ रिस्क अलाउंस थोड़ा हाइड हो गया, मैं इसको दिख देता हूँ। ये इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट का ट्रैक मेंटर को दिया जाता है सत्ताईस सौ रुपये, ठीक है, रिस्क अलाउंस, ये आपको पता होना चाहिए। और प्लस इसके में जो ये कटौती होता है, डिडक्शन होता है हम लोग का तीस रुपया ये इंश्योरेंस का, दो हज़ार छः सौ चालीस रुपये आपका एन पी एस का, दो सौ रुपये उड़ीसा गवर्नमेंट आपका काटता है, ठीक है। अब यहाँ मैंने क्यों हाइड किया आपको देख सकते हैं, all star personal information bank detail नहीं शेयर करने बोले, इसलिए मैंने हाइड रखा। अब रही मेन पॉइंट जो कितना मेरे को सैलरी मिला, तो ग्रॉस पे है तीन तैंतीस हज़ार तीन सौ पैंतीस रुपया मेरे को ग्रॉस मिला, दो अट्ठाईस हज़ार सत सॉरी दो हज़ार आठ सौ सत्तर रुपये कटा है, ठीक है ना, जो टोटल है ग्रॉस मेरा इतना बना। नेट पे ग्रॉस होता है इतना बनना, कटने के बाद जो नेट पे आता है जो मेरे अकाउंट में आया वो तीस हज़ार चार सौ पैंसठ रुपये अकाउंट में आया है, ठीक है। फिर मैं बोल रहा हूँ, ठीक है, एक बार फिर मैं बता देता हूँ, तैंतीस हज़ार तीन सौ पैंतीस रुपये बना वेट। तो मैं फिर से बता देता हूँ कि जो ग्रॉस पे है तैंतीस हज़ार तीन सौ पैंतीस रुपया बना गया और जो डिडक्शन हुआ मेरा वो दो हज़ार आठ सौ सत्तर रुपया, जो मेरे अकाउंट मैंने इन हैंड आया नेट पे उसे बोलते हैं तीस हज़ार चार सौ पैंसठ रुपये। अब रही बात, आप लोगों को मन में डाउट आएगा कि अगर न्यू ज्वाइनिंग अभी होता है ग्रुप डी में तो कितना सैलरी आएगा, ठीक है ना, न्यू ज्वाइनिंग का, सॉरी न्यू ज्वाइनिंग का कितना सैलरी अभी बनेगा, तो आप अभी मान के चलिए ट्वेंटी सेवन से ट्वेंटी एट के के बीच आप लोगों का सैलरी बनेगा। ये अभी का न्यू ज्वाइनिंग में फिक्स है, आप इतना मान के चलिए। तो बताएगा वीडियो कैसे लगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और कोई भी डाउट हो तो कमेंट कीजिए, मैं रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। धन्यवाद।